Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Arna Singh, intern at All India Institute of Medical Science, New Delhi. और इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम लोग बात करेंगे कि 360 और 360 बायोलॉजी में आप कैसे सिक्योर कर सकते हो। 310 टू 320 तो यार ऑलमोस्ट सभी लोग सिक्योर कर रहे थे, क्योंकि अब कंप्लीटली और स्ट्रिक्टली NCERT बेस्ड पेपर आ रहा है। पर कुछ चीज़ें होती हैं जो NCERT से ही पूछी जाती है, पर आपको लगता है पेपर में कि बाहर से आ रही है, बट नहीं, वो NCERT से ही होती है। ये इस वीडियो में हम लोग प्रूव करेंगे यश के साथ, ठीक है। इसके खुद 360 और 360 मार्क्स थे। एंड हमारा मेन मैसेज यही कम्युनिकेट करना चाहते हैं कि प्लीज स्ट्रिक्टली NCERT बेस्ड आप पढ़ाई कीजिए, आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो, ठीक है। नीट में आप फोड़ सकते हो। और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, और क्लियरली हम लोग ना इस पीडीएफ के थ्रू आपको दिखाएंगे। ये पीडीएफ जो है मैं अपने Telegram channel AiimsonianARS पे डाल दे रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, प्लीज वो पीडीएफ डाउनलोड कीजिए। और जैसे जैसे ये वीडियो आगे बढ़ रही है ना, आप रिलेट करते रहो इस पीडीएफ से। देखो एक्चुअली सिर्फ स्क्रीन पे मत देखो अपने टेक मोबाइल के, आप एक्चुअली पीडीएफ खोल करके देखो और बहुत सेंस बनाएगी ये वीडियो आपके लिए जब आप पूरा एंड तक देखोगे। तो सब्सक्राइब टू द चैनल यार, और ऐसी वीडियो अगर आपको किसी और टॉपर से चाहिए, किसी और टॉपिक पे चाहिए, आप मेरे को बता दीजिए कमेंट सेक्शन में। आपने यश की रिक्वेस्ट की थी, अनिरुद्ध की रिक्वेस्ट की थी, मैंने आपकी ये पूरी कर दी है, ठीक। सो, अच्छे से यश अभी बताएगा कि ये हाँ टेबल्स, ये समरी, ये रिएक्शंस क्या इंपॉर्टेंस होल्ड कर रहे होते हैं, ठीक है। और फिर हाँ ये जो चीज़ें होती हैं कि और जो आपको साइंटिस्ट के नाम दे रखे थे, उनका डिस्क्रिप्शन दे रखा होता है, वो कैसे आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। सब्जेक्टिव अप्रोच टू बायोलॉजी क्यों होनी चाहिए वो हम लोग बताएंगे। अपार्ट फ्रॉम that आप ये देख सकते हो, इसने केमिस्ट्री का एक बहुत ही मेटिकुलसली प्रिपेयर्ड, ये आप देख सकते हो, एक माइंड मैप क्रिएट कर रखा है इसने, ठीक है। तो आपको भी एक आइडिया लग जाएगा आप कैसे माइंड मैप क्रिएट कर सकते हो। और 175 आउट ऑफ 180 इसकी केमिस्ट्री में थे। फिजिक्स में भी इसने एक माइंड मैप क्रिएट कर रखा है, आपको सैंपल मिल जाएगा बेसिकली कि आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। प्लस अगर यश अपने माइंड मैप्स अवेलेबल करा सकता है तो मैं आपके लिए Telegram चैनल अपने एम्सोनियन जो ए आर एस है ना, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर रखे होगे, वहीं पर मैं आपके लिए अपलोड कर दूंगा, ठीक है। सो यश अपने आप को इंट्रोड्यूस करो and let's get started with the video.
So hello everyone, I am Yash Gopinath SONKUSHALE from Nagpur, Maharashtra. I cracked NEET 2021 in first attempt with a score of 705 marks. And talking about individual subjects, तो मेरा फिजिक्स में 170 मार्क्स था, केमिस्ट्री में 175 एंड बायोलॉजी में मैंने 360 ऑन 360 लाए थे।
ठीक है, हाँ हाँ कंटिन्यू कंटिन्यू।
तो आज अपन यही बात करने वाले हैं कि बायोलॉजी में अपने को 360 ऑन 360 कैसे लाना है।
हाँ तो बताओ यार, ये जो तुमने लिख रखा है कि एवरी वर्ड बाय वर्ड तो मतलब आपने पढ़ा होगा, पर इन सब चीज़ों का कुछ ध्यान रखना होता है, बताओ क्यों?
देखिए क्या होता है कि एक नॉर्मल एस्पिरेंट जो होता है वो NCERT को कैसे पढ़ता है, बायोलॉजी की अगर मैं पर्टिकुलर बात करूँ, NCERT को कैसे पढ़ता है from the starting word to the end word. But ये नहीं होता है कि आप NCERT को ऐसे पढ़े, आपको समरी पढ़नी है, डायग्राम्स पढ़नी है और बहुत सी चीज़ होती है जो टेक्स्ट के अलावा भी आपको NCERT में से पढ़नी होती है।
हम्म।
और the main thing which I personally मुझे लगता है कि आप NCERT को ठीक से पढ़े बायोलॉजी के लिए, बाहर की बुक्स यूज मत कीजिए जो बच्चे नॉर्मली करते हैं कि टेन टू ट्वेंटी मार्क्स के लिए सर ट्रूमैन्स वूमेन्स पढ़ने लगते हैं, जिसमें सर हाँ अभी सर एनटीए जब जब से आया है तब से तो फिर NCERT का इंपॉर्टेंस बहुत हो गया है।
हाँ सही बात। अब तो वो भी नहीं, मतलब NCERT से ही आता है सब कुछ। हाँ। हाँ।
It is always tending to hundred percent of NCERT paper.
हाँ।
तो यही होता है कि आप ट्रूमैन्स मत पढ़िए अभी, क्योंकि सर उस पर आप आपका टाइम पास तो बहुत होता ही है और आप मेन चीज़ क्या होती है कि आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स लिमिटेड है।
हाँ। हाँ।
अब जितना ज़्यादा आप बायोलॉजी में लगाएँगे उतना आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री में टाइम कम होगा।
केमिस्ट्री में और उसी में लोगों को प्रॉब्लम होती है और फिर एंड में सफ़र करते हैं वो।
हाँ एंड में सर फिजिक्स और केमिस्ट्री में मार्क्स नहीं आते।
हाँ। तो प्लस यार ट्रूमैन अगर पढ़ते हो ना आप, ठीक है, और उसके आप उस लेवल के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो आउटसाइड NCERT, ठीक है, रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे हो अपने आप को, वो आप रिवाइज भी नहीं कर पाओगे, एंड में इतना समय भी नहीं होता है, ठीक है।
हम्म हम्म।
सो अब आते हैं यार, ये बताओ जैसे डायग्राम्स के लिए तुम क्या कहोगे, मतलब क्यों इंपॉर्टेंट है ये डायग्राम्स?
तो जैसे अपन ने बात की थी कि अपने को टेक्स्ट के अलावा बहुत सारी चीज़ पढ़नी है तो अपन देखते हैं कि डायग्राम्स कैसे पढ़नी है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो डायग्राम्स में क्या होता है कुछ कुछ जैसे मोस्ट क्रिटिकल चैप्टर्स में की अगर मैं बात करूँ जैसे इवोल्यूशन चैप्टर हो गया इवोल्यूशन में क्या होता है कि आपको रिलेट नहीं कर पाते हो आप चीज़ें।
हम्म हम्म। सही बात है।
मोस्ट मोस्ट स्टूडेंट तो उसके लिए मॉडल वॉडल भी पढ़ लेते हैं ट्रूमैन्स पढ़ लेते हैं but it's not of anything अगर आप ठीक से थ्योरी पढ़ चुके हो और आप अगर डायग्राम्स और टेक्स्ट को उसको समझ चुके हो तो आपको कुछ नहीं करने की देखिए जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको क्वेश्चन बता के दिखाता हूँ सर देखिए कि which of the following is the reptilian ancestor of mammals तो सर आप यहाँ से रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ से थेराप्सिड उसका रेप्टिलियन मैमल एंसेस्टर हो गया है।
हम्म। हाँ। हाँ। सही है।
बट सर ये आपको टेक्स्ट में नहीं मिलेगा। It is not a spoon feeding type of question ये आपको ये पूरी डायग्राम आपको रटनी होगी।
hmm. हाँ सही बात है। हम्म।
तो बच्चे ये सर भूल जाते हैं कि वो कर लेते टेक्स्ट कर लेते हैं उनको लगता है अरे ये तो टेक्स्ट तो सफिशिएंट ही नहीं है।
हम्म।
फिर दे ऑन मूव ऑन करते सर ट्रूमैन के लिए क्योंकि उनको लगता है ये टेक्स्ट सफिशिएंट नहीं है।
हाँ। हाँ।
बट सर ये डायग्राम्स में देखिए सर कितनी बढ़िया इंफॉर्मेशन दे रहते हैं।
हम्म। I think अभी से आप अपने आप को कॉन्शियसली रिप्रोग्राम कर लोगे ना यार कि ये सारी चीज़ें मेरे को ध्यान देनी है कॉन्शियसली। जब भी आप अपना टेस्ट पेपर एनालिसिस करो, हम जो क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करते हैं आप वो सॉल्व कर रहे हो, तो आप जब भी ऐसे क्वेश्चंस को देखो ना, आसपास का जितना भी NCERT का मटीरियल होता है ना, आप उसको भी देखो, ठीक है। NCERT खोल करके आप डायग्राम्स भी देखो। अब जैसे ये डायग्राम, ये तो सुपर हाइप्ड है, सब लोग जानते हैं कि इस पे कितने मतलब रिस्ट्रिक्शन एंजाइम वाले क्वेश्चंस आते ही आते हैं, और कई बार लेबल वेबल करने के लिए भी आपके टेस्ट पेपर्स में आपको दिख जाते हैं।
हम्म।
ये वाला बताओ यार, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ तुमने मेरे को बताई थी।
ये तो सर लाइक 2008 2020 में जितने भी एस्पिरेंट्स या फिर जितने भी अभी देख रहे हैं आप उन्होंने अगर देखा होगा कभी NEET 2020 का पेपर तो वहाँ पे सिर्फ़ लिखा था कि which of the following is the definition of spooling but spooling का डेफिनेशन आपको कभी भी NCERT में टेक्स्ट में दिया नहीं मिलेगा।
हम्म। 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 hmm. हाँ।
यहाँ पे सिर्फ़ आपको स्पूलिंग का एक थोड़ा सा दे दिया कि is remove by spooling but अगर आपने अगर फोकस किया रहता कि अगर स्पूलिंग यहाँ पे लिखा तो उसकी डेफिनेशन अगर आप ढूंढ लेंगे या फिर ये भी याद रखते कि DNA can be separated by spooling तो सर यही सॉल्व हो जाता सर।
हाँ। हाँ। हाँ, तो क्वेश्चन सॉल्व होगा। सही है।
बट अगर आप सिर्फ़ टेक्स्ट ही पढ़ रहे हैं और डायग्राम्स की तरफ़ देख ही नहीं रहे और फिर सोच रहे हैं कि अरे यार ये तो टेक्स्ट तो लाइक सफिशिएंट है ही नहीं तो सर फिर आपका लाइक ये हो सकता है।
हाँ। हाँ। ये भी इसने बहुत मतलब एक आ, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताई थी, यहाँ से भी बताना यार।
ये तो NEET 2020 में अगेन ये क्वेश्चन आ गया था कि प्लास्टोक्विनिन कहाँ से कहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र करता है। तो ये आपको थ्योरी में नहीं मिलेगा बट डायग्राम्स में आपको क्लियरली मेंशन है कि पी एस टू से साइटोक्रोम बी सिक्स एफ़ में आपको कर देगा।
हम्म। हाँ।
तो ये वाली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको NCERT अगर पढ़नी है तो you have to include everything you have to be concise and just be sufficient up to the NCERT only, but उसको आप पूरा तो पढ़िए एटलीस्ट।
हम्म, हाँ ठीक है, मतलब ए टू जेड NCERT पढ़ने का मतलब ये सब भी होता है यार, ठीक है, आपको ये ध्यान में रखना है।
हाँ।
फिर समरी पे आ जाओ, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन।
अभी तो ये तो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है कि समरी, क्योंकि ये तो क्वेश्चन NEET 2021 में आ गया होगा, क्योंकि अभी NEET 2021 में ये क्वेश्चन आया था और बच्चे ये बच्चों ने जब भी देख लिया कि जीन एम्पलीफिकेशन देख लिया तो बच्चे करके डायरेक्ट पीसीआर करके आ गए थे, क्योंकि सर अपने को पता है कि जीन एम्पलीफिकेशन तो मोस्टली पीसीआर से ही होता है, बट वहाँ पे था एक, एक अलग ऑप्शन था मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, तो उसका आता है सर जीन थेरेपी उससे रिलेटेड होती है, क्योंकि अपने में डायग्नोसिस तो करनी होती है तो अपन जीन थेरेपी से करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ, सही, सही बात। हाँ, हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये वाले क्वेश्चन यहाँ पे दिखा है कि gene therapy is used in gene targeting which involve gene amplification, but बच्चों ने जैसे जीन एम्पलीफिकेशन देख लिया दे डायरेक्टली पीसीआर।
हाँ।
तो अगर आप पहले से पढ़ के जाते तो आपको ये कंफ्यूजन नहीं होती ना, तो यही बात है।
ठीक है। हम्म, सही बात।
और कुछ ऐसे ऐसे आपको समरी देखिए, क्या समरी क्या होती है कि आपको पूरा नहीं पढ़ना है समरी।
हम्म, हम्म।
समरी में आपको क्या पढ़ना है कि जो टेक्स्ट में दिया है उसके अलावा जो भी आपको समरी में पॉइंट्स मिलता है वो आप समरी में से कवर कीजिए।
हाँ। हाँ, वो हाईलाइट करके एकदम, हाँ, दिमाग में बैठा लो।
हाँ, वो हाईलाइट कर, कर दीजिए, क्योंकि ये आप रिपीटेड रिपीटेड पॉइंट्स वो तो थ्योरी से भी पढ़ सकते हैं, जो अलग से दिया है समरी में वो आप पढ़िए।
हम्म।
लाइक ये देखिए sir, most of the organelle duplication also occurs during this phase, it is talking about G one phase only.
हाँ।
तो सर ये बात आपको NCERT के टेक्स्ट में नहीं मिलेगी, तो ये वाली थोड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे को लगी तो इसलिए यहाँ पे हाईलाइट कर दिया।
ठीक है यार, ये इतना अच्छा, बहुत प्यारे से ये एक्सप्लेन कर रहा है। आ, आपको कोई भी क्वेरी हो ना आपकी एकेडमिक, ठीक है, या नॉन एकेडमिक, कैसे पढ़ना है, कैसे स्ट्रेस मैनेज करना है, NCERT कैसे फोकस करे नहीं करे, ठीक है, मॉड्यूल को कितना इंपॉर्टेंस है एक्सेट्रा, आप सब ये सारी चीज़ें यश से पूछ सकते हो उसका Instagram Handle पे। लिंक में, सॉरी डिस्क्रिप्शन में ये इसका लिंक मेंशन कर दूंगा, जाइए उसको फॉलो कीजिए और इसको पेस्टर कीजिए, थोड़ा परेशान कीजिए, पूछिए इससे सवाल, ये ज़रूर आपको रिप्लाई करेगा जब भी फ्री होगा। नेक्स्ट यार, यहाँ से कोई क्वेश्चन जो तुमने इसे हाईलाइट कर रखा है, मार्क कर रखा है।
यही सर सेम थिंग है कि ये आपके NCERT के टेक्स्ट में नहीं दे रखा है, बट समरी में आपको एक अलग से पॉइंट मिल जाएगा।
हाँ।
बहुत सारे स्टूडेंट ने अगर नोटिस किया होगा तो ये कॉमन थिंग होगी कि mid brain receives and integrates visual, tactile and auditory response.
हम्म।
ये बहुत सारे बुक में आपको मिल जाता है क्वेश्चन वैसे, बट ये थोड़ा सा अलग से था तो मैंने बता दिया।
हम्म। हम्म।
और ये भी cerebellum integrates information received from the semicircular canals, तो ये भी थोड़ा एक हाईलाइटेड पॉइंट है जो आपके टेक्स्ट में नहीं दिया है बट यहाँ पे दिया है, तो ये आप पढ़िए क्योंकि ये यही चीज़ है जो आपको NCERT में कन्फाइंड रख के 361 360 लाने वाली है।
semi circle canal और ठीक। हम्म। सही बात है। और ये वाला, ये तो तुमने बहुत इंटरेस्टिंग एग्जांपल दिया, तो बताओ सबको।
तो ये, ये जिसको पता होगा कि NEET 2020 में एक क्वेश्चन आया था कि which of the following gas is release during ammonia fixation, तो बच्चों को लगा अरे यार अमोनिया के अलावा कौन सी गैस रिलीज हो सकती है, बट यहाँ पे इसका हिंट दे दिया, देखो कि यहाँ पे हाइड्रोजन गैस इज रिलीज।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये चीज़ होती है कि सर कि अपन पढ़, पढ़ तो लेते हैं बट पूरा कैसे पढ़े कि कौन सी गैस रिलीज हो रही है, और अपन बाहर का पढ़े उससे अच्छा तो ये है कि अपन NCERT को इन अ वे पढ़े कि वो आउट ऑफ बॉक्स हो जाए, आउट ऑफ NCERT नहीं पढ़ना है, अपने को आउट ऑफ बॉक्स पढ़ना है।
हम्म। यस। हम्म। सही है यार। प्लीज यार ये वीडियो ना आप बहुत ढेर सारे स्टूडेंट्स हैं, सबको शेयर कर दो यार। मतलब इत-, इतने एंथुजियास्टिकली आई थिंक पहले कोई आपको नहीं समझाया होगा कि NCERT कैसे इन डेप्थ आपको रीड करनी है, स्कैन करनी है, फिट करना है अपने दिमाग में, किन किन माइन्यूट डिटेल्स को आपको कैप्चर करना है NCERT पढ़ते हैं, जिससे पोटेंशियल क्वेश्चन क्रिएट होंगे और बाद में आप जब NEET का पेपर दे के आओगे ना तो आपको रिग्रेट होगा यार, इंस्टेंट रिग्रेट होगा यार, शिट ये तो पेपर में दे रखा, मतलब NCERT में दे रखा था, ये तो मैंने कितने बार पढ़ा है, पर क्योंकि मैंने, आ, कभी प्रोसेस नहीं किया इसको इस तरीके से कि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, मैंने कभी उसको एक्नॉलेज नहीं किया उस फैक्ट को, जो कि NCERT में एकदम प्लेन साफ शब्दों में डायग्राम के थ्रू दे रखा है।
हाँ, सेम थिंग हुई है सर मेरे साथ भी। हाँ।
फिर टेबल्स तो आप सभी लोग आई थिंक जानते हो कि इंपॉर्टेंट है।
हाँ सर एक एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, ये भी क्वेश्चन NEET 2020 में ही आया था कि ड्यूरिंग द ये प्रोसेस का लाइक दिया था उन्होंने एग्जांपल, और उन्होंने कहा था कि which of the following ion is required during the action of pyruvate dehydrogenase, ये उसकी एंजाइम है इस प्रोसेस की।
हाँ बताओ। हाँ। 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 हाँ समझ हम्म।
तो बच्चों को सर क्या लगा कि ये क्वेश्चन आ गया मिनरल न्यूट्रिशन से, क्योंकि आयन की अगर हम बात करते हैं तो वो कहाँ से सर मिनरल न्यूट्रिशन में उसका हेल्प होता है, बट ये क्वेश्चन आ गया था रेस्पिरेशन से।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
और यहाँ पे उन्होंने ऐसा नहीं बोला कि magnesium dipositive is required and all that, उन्होंने सिर्फ लिख दिया।
हाँ। हाँ।
बट बच्चों को पता कैसे चलेगा कि लाइक ये इसके लिए हेल्प हेल्प होता है, लाइक ये इसके लिए एक कैटलिस्ट की तरह यूज करता है।
हम्म।
तो यही चीज़ आपको देखनी है कि बॉक्स में क्या दिया है, जो थ्योरी में आपको नहीं है, तो ये सब चीज़ें आपको करनी है।
ठीक है, फिर ये तो आई थिंक सब लोग पढ़ते हैं, ये सारे तो इम्पोर्टेंट होते हैं।
ये तो कॉमन थिंग है, ये तो सिर्फ मैंने बताया कि, कि आप अगर नहीं कर रहे होगे, कुछ एस्पिरेंट अगर अभी भी अवेयर नहीं होगे कि NCERT को ठीक से कैसे पढ़ना है, और अगर आप रेफरेंस बुक यूज कर रहे हो जिसके यानी सिर्फ नाम के लिए होती है कि वो NCERT को सिंप्लीफाई करती है, वो ऐसी कुछ बात नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप सिर्फ NCERT में पढ़िए, it is the most simplest book which is ever required for NEET.
हम्म, सही बात है। अब साइंटिस्ट पे आते हैं। इसमें इसने ये क्या कर रखा है यार, जैसे साइंटिस्ट जो भी आप रीड कर रहे होते हैं ना, ये बताओ तुमने क्या किया था, ये खुद बताओ यार स्टूडेंट्स।
तो ये देखिए साइंटिस्ट कभी कभी क्या होता है कि नीट में साइंटिस्ट से भी क्वेश्चन आ जाता है। अभी तो क्या हो गया कि अभी NCERT book thirty two year से चल रही है, तो अभी शायद क्वेश्चन खत्म हो गए होंगे उनके पास, तो ये साइंटिस्ट से भी क्वेश्चन डालने लगे हैं।
हम्म। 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 हाँ।
तो क्या चीज़ होता है कि आपको साइंटिस्ट, अभी देखिए नीट के एक सर्टन लेवल होता है, वो आपको ये तो नहीं पूछ लेंगे कि साइंटिस्ट ने कहाँ से पढ़ लिया, वो पढ़ लिया, उनके पापा क्या करते थे।
हाँ।
तो एक, एक उनको लेवल मेंटेन करने के लिए वो क्या पूछते हैं आपसे, उनका साइंटिफिक कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है, उन्होंने क्या डिस्कवरी किया है।
हाँ।
तो आप एक काम कीजिए कि आप ये जो इसका आप, अगर आपको टाइम बचाना है तो आप इसको पढ़िए और उसमें से आपको जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगते हैं which can be made into MCQs, वो आप यहाँ पे लिख दीजिए।
hmm. हम्म।
लाइक ये मैंने अपने NCERT में ऐसे लिखा था, यहाँ पे मैंने टाइप करके रखा कि Ramachandran has helped in discovery of triple helix structure of collagen, why can't be a question in NEET? ये आ सकता है सर क्वेश्चन नीट में।
हम्म।
और ये सेकंड पॉइंट तो आ चुका है नीट में क्वेश्चन 2019 और 20 आई थिंक, ये क्वेश्चन आ चुका है नीट में कि Ramachandran plot conformation is help in which type of macromolecule conformation, तो उसका आंसर प्रोटीन था सर।
हाँ सही बात है। हाँ। हम्म।
बट बहुत बच्चों को लगा कि अरे यार ये तो फिर से आउट ऑफ NCERT क्वेश्चन हो गया।
हम्म। हम्म।
देन स्ट्रिक्टली अगर आप NCERT से पढ़ते हैं तो आपको क्वेश्चन आ सकता है।
सही बात है। फिर अब सब्जेक्टिव अप्रोच, ये बहुत बहुत ही यूनिक चीज़ इसने बताई थी। आई फील आप सभी को अप्रिशिएट करनी चाहिए ये चीज़। बताओ यार।
तो ये एक और चीज़ है कि बायोलॉजी में आपको थोड़ा सब्जेक्टिव रहना चाहिए। Like subjective means to be to be like correct I will say कि सब्जेक्टिव मीन्स अगर आपको बिना कोई चार ऑप्शन के अगर आंसर पता है तो मीन्स यू आर सब्जेक्टिव.
हम्म। हम्म।
आपको प्रिपरेशन भी नीट के लिए बायोलॉजी के आपको सब्जेक्टिव करनी चाहिए। लेट मी से यू क्यों, देखिए ये क्वेश्चन है नीट 2021 का एक क्वेश्चन आया था सर कि उसमें पूछा था कि जनरल Let me skip this question, I will talk about this question.
हम्म। हाँ हाँ, ये वाली बात।
Plants follow different pathways in response to environment or phases of life to different kinds of structure. This ability is called as what?
हम्म।
अगर सर कोई बंदा अगर क्वेश्चन देखता है और उसको अगर थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर नहीं हुआ और अगर वो सोचता है कि यार चलो अपन पहले चार ऑप्शन पढ़ लेते हैं, तो देखिए सर यहाँ पे ऑप्शन क्या है, elasticity, flexibility, plasticity and maturity.
हम्म। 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 हम्म।
मेरे को पता है अगर आप किसी एक लेमैन, लेमैन जिसको बायोलॉजी के बारे में थोड़ा पता नहीं है बट इंग्लिश ठीक से जानता है, वो तो कहेगा अरे यार ये तो elasticity, flexibility and plasticity, this are all the same things, so why can't this confusion happen to us sir?
hmm.
क्योंकि सर अपने को भी पता लगेगा अरे यार इलास्टिसिटी तो सेम ही है, फ्लेक्सिबिलिटी भी सेम ही है, प्लास्टिसिटी भी मेरे को सेम ही लग रहा है।
हम्म, सही बात है। हम्म।
तो अगर आप ऐसे करेंगे तो आप और कंफ्यूज हो जाएँगे।
हम्म।
तो इससे अच्छा है कि आप बायोलॉजी में सब्जेक्टिव अप्रोच रखिए कि अगर आपको क्वेश्चन मिला बिना चार ऑप्शन देखे हुए आपको उसका आंसर पता होना चाहिए।
सही बात है, मतलब वो एक फ्लैश कार्ड टाइप की चीज़ होगी ना तुम्हारे कि हाँ तुम्हें मा-, तुम, तुम, तुम्हें कोई क्लू ही नहीं मिल रहा है, ठीक है, तुम्हारे पास कोई क्लू नहीं, तुम फ्लैश कार्ड के फॉर्म में है, तुम्हें fill in the blank form में कोई चीज़ है, ठीक है, और तुम खुद से सोच रहे हो नहीं इसमें क्या फिल इन करना है, तुम्हें कोई क्लू नहीं दे रहा है ऑप्शन के फॉर्मेट कि तुम एलिमिनेट करके पहुँच जाओ वहाँ पे, ठीक है।
हाँ, हाँ। हाँ।
खैर अगर अच्छे लेवल का क्वेश्चन बनाना है तो इन सारी बातों का I feel कोई भी जो एग्जामिनर होता है ना, जो क्वेश्चन क्रिएट कर रहा होता है, इन सब बातों का ध्यान में रखेगा। तो I think ये it is a hack into the mind of the examiner, ये जो वीडियो है कि आप कैसे अच्छे से NCERT को एनालाइज कर सकते हो और 360 आउट ऑफ 360 ला सकते हो।
हाँ।
So guys this was the video for today. Yash ने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया। यश को आप फॉलो कर सकते हो, उसका Instagram Handle मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देता हूँ। आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए आपको कोई और वीडियो चाहिए, आप एक्सपेक्ट कर रहे हो मेरे से, मैं बना दूंगा। सब्सक्राइब टू द चैनल अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, एंड Telegram channel जरूर ज्वाइन करना। ये पीडीएफ प्लीज यार, प्लीज मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, देखो अच्छे से और इसको फॉलो करो। इसको ना बार बार इस पीडीएफ को आप देख के रिमाइंड करो अपने आप को कि भाई नहीं ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वरना आपका you know जो मार्क्स आराम से मिल सकते हैं ना आपको, वो आपके मिस हो जाएंगे, ठीक। तो ऑल द बेस्ट गाइस।